नमस्कार। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि Deepavali रोशनी का त्यौहार है। इस समय माँ महालक्ष्मी की पूजा की जाती है। हमारे जीवन के समस्त सुख और वैभव, चाहे वो मटेरियलिस्टिक Wealth हो या फिर हमारी हेल्थ और हैप्पीनेस हो, यह सभी माँ महालक्ष्मी कहलाती हैं। Diwali पाँच दिनों का त्यौहार होता है, जो कि कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष पे पड़ता है। पाँच दिनों में सबसे पहला दिन धनतेरस का होता है, जिस दिन भगवान कुबेर और भगवान धन्वंतरी की पूजा की जाती है। दूसरा दिन नरक चौदस या फिर रूप चौदस कहलाता है, जिस दिन लोग अपने घर को अच्छे से साफ सुथरा करके खुद भी उपटन से नहाते हैं। तीसरा दिन बड़ी Diwali कहलाती है। इसी दिन माँ महालक्ष्मी की पूजा की जाती है और ऐसा माना जाता है कि माँ महालक्ष्मी इसी दिन सागर से उत्पन्न हुई थी। चौथा दिन होता है गोवर्धन पूजा का। इस दिन माना जाता है कि भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत उठाया था और इस दिन गरीबों को भोजन कराया जाता है और मंदिरों में छप्पन भोग के भोग लगाए जाते हैं। पांचवा दिन भाई दूज माना जाता है। कहा जाता है कि यमुना के घर जाकर यमराज ने, जो कि उनके भाई हैं, भोजन किया था और यह वरदान दिया था कि जो इस दिन भाई अपने बहन के यहाँ भोजन करेगा उसे कभी भी अकाल मृत्यु का भय नहीं रहेगा। इस तरह से पाँच दिनों का त्यौहार Diwali मनाई जाती है। अब हम बात करते हैं मेन Diwali, यानी जो बड़ी Diwali जो तीसरे दिन पड़ती है उसकी। यह कार्तिक मास की अमावस्या के दिन मनाई जाती है। इस दिन भगवती महालक्ष्मी का उत्सव बड़े धूमधाम के साथ मनाया जाता है। घरों को अच्छी तरह से साफ सुथरा करके सजाया जाता है और लोग इस दिन आतिशबाजी भी छोड़ते हैं। आतिशबाजी करने का तात्पर्य यह है कि एक तो रोशनी करना, दूसरा कहा जाता है कि आवाज़ से और तेज रोशनी से दरिद्रता भागती है। तो आइए देखते हैं कि किस तरह से इसका पूजन किया जाता है। पूजन विधि जो हम बता रहे हैं यह पारंपरिक है। आप इस दिन साफ पूजा स्थान करके वहाँ पर माँ महालक्ष्मी और गणेश जी की स्थापना करके साधारण तौर पे भी पूजा कर सकते हैं। तो पूजन विधि पारंपरिक तौर से है। LakshmiPuja के पहले सफ़ेदी पोत लें, ये जैसे कि लोग पेंट करते हैं घर में। फिर लोग गेरुए रंग से दीवार पर बहुत ही सुंदर गणेश जी और लक्ष्मी जी की मूर्ति बनाते हैं। कुछ लोग मिट्टी की मूर्ति खरीद कर भी लाते हैं, जो कि आजकल बहुत प्रचलित है।
साथ में जल, रोली, चावल, खील, बताशे, अबीर, गुलाल, फूल, नारियल, मिठाई, दक्षिणा आदि भी रखते हैं। लोग इस दिन मंदिरों में भी जाकर दिया जलाते हैं और फिर घर आकर पूजा करते हैं। लोग गणेश और लक्ष्मी जी की मिट्टी की मूर्ति बाजार से लाते हैं और अपने पूजा स्थान में और व्यापारिक स्थल पर रखते हैं। फिर सुंदर सुंदर पूजन सामग्री, फल, फूल, मिठाई, मेवा आदि से माँ महालक्ष्मी की पूजा करते हैं और घर में बना सुंदर भोजन भी चढ़ाते हैं। इसके बाद लोग धनपति कुबेर जी, विघ्न विनाशक श्री गणेश जी और बुद्धि और ज्ञान की दाता सरस्वती माता की भी पूजा लक्ष्मी जी के साथ करते हैं। Diwali के दिन दीपकों की पूजा का बहुत महत्व है। इसके लिए दो थालों में दीपकों को रखें। छह मुख, छह चौमुखा दीपक दोनों थाली में सजाएं। छब्बीस छोटे दीपकों में तेल बत्ती रखकर जला लेवें। फिर जल, रोली, कील, बताशे, चावल, फूल, गुड़, अबीर, गुलाल, धूप आदि से उनका पूजन करें। पहले पुरुष पूजा करें, फिर स्त्री पूजा करें। फिर उन दीपकों को जगह-जगह अपने घरों में रख लें। साफ सुथरे या नए कपड़े पहने इस दिन। जितने भी छोटे हैं वह अपने बड़ों का पैर छूकर आशीर्वाद प्राप्त करें। कहीं-कहीं पर Diwali पूजन की रात को जब सब सुबह सोकर उठते हैं तो स्त्रियां घर से बाहर निकलकर सूप बजाकर गाती हैं। इस सूप पीटने का मतलब होता है कि जब घर में लक्ष्मी का वास हो गया है तो घर दरिद्रता घर से निकाल देनी चाहिए। उसे निकालने के लिए ही सूप बजाती फिरती हैं। साथ ही दरिद्रता से कहती हैं, काने भेड़े दरिद्र तू घर से जा अब भाग, तेरा यहाँ कुछ काम नहीं वास लक्ष्मी आज, नहीं आगे डंडा पड़े पड़ेगी मार, लक्ष्मी जी बर, ब, बस्ती जहाँ गले न तेरी दार, फिरी तू आवे जो यहाँ होवे तेरी हार, इज्जत तेरी नहीं करें झाड़ू ते दे मार। फिर घर में आकर स्त्रियां कहती हैं कि इस दिन घर से दरिद्रता चली गई है, हे महालक्ष्मी जी आप निर्भय होकर यहाँ निवास करिए। Diwali मनाने के संबंध में बहुत सारी कथाएं जुड़ी हुई हैं। यह दिन बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। एक तो यह माना गया है कि यह साल की सबसे काली अंधियारी रात होती है और इस दिन पूजा का महत्व अलग ही है।
कहा जाता है कि इस दिन भगवान ने राजा बलि को पाताल लोक का इंद्र बनाया था। तब इंद्र ने बड़ी प्रसन्नता पूर्वक Diwali मनाई कि मेरे स्वर्ग का सिंहासन बच गया। इसी दिन समुद्र मंथन के समय क्षीर सागर से लक्ष्मी जी प्रकट हुई थी और भगवान श्री विष्णु ने उन्हें अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया था। रामायण से भी जुड़ती कथा इस दिन से जुड़ी है कि श्री रामचंद्र जी लंका से वापस इस दिन आए थे और इसी दिन उनका राजतिलक किया गया था और लोगों ने जगह जगह अयोध्या में दीपक जलाकर उनके आने का स्वागत किया था। राजा विक्रमादित्य ने अपने संवत की रचना इसी दिन की थी। बड़े बड़े विद्वानों को बुलाकर मुहूर्त निकलवाया था और नया संवत चैत्र सुदी प्रतिपदा से चलाया जाएगा, ऐसा डिसाइड किया था। इसी दिन आर्य समाज के संस्थापक महर्षि दयानंद का निर्वाण हुआ था। जैन समाज के लिए भी यह दिन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दिन भगवान महावीर का भी निर्वाण हुआ था। तो इस दिन Diwali के दिन आप अपने घर को खूब अच्छे से साफ सुथरा कर लीजिए, खुद भी साफ सुथरे कपड़े पहनिए, हो सके तो नए कपड़े पहनिए और शा, शाम को घरों में दिया अवश्य जलाइए। भगवान लक्ष्मी और गणेश जी की प्रतिमा रखकर उसकी पूजा कीजिए और यह ध्यान रखिए कि लक्ष्मी जी गणेश जी के दाएँ तरफ विराजमान हो, यानी राइट हैंड साइड में विराजमान हो। और इस तरह से आप लक्ष्मी और गणेश जी की फल, फूल, जल, मेवे, मिठाई आदि से पूजा कीजिए। दीप उनके सामने प्रज्वलित कीजिए और पूरे घर में हर जगह दीप लगाइए। और इस तरह से आप माँ महालक्ष्मी की पूजा कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि घर में खुशनुमा माहौल रहे और सब लोग प्रसन्नता के साथ इस दिन आतिशबाजी चलाएँ और भोजन आदि करें। इससे जहाँ पर प्रसन्नता और सफाई रहती है वहाँ पर माँ महालक्ष्मी का वास होता है। आशा करते हैं कि यह जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। आप सभी को Deepavali की ढेरों शुभकामनाएँ। धन्यवाद।